हेलो सभी को नमस्ते, good morning to all of you. उम्मीद करता हूँ शानदार हो गए। कल की सारी न्यूज़ें आज के अखबार में छप चुकी हैं, बट उन्होंने group d लिख दिया तो उसके लिए वो भी कल बोल देंगे कि सॉरी। तो 22 अप्रैल का क्या फंडा है, पहले तो सभी बच्चों को बधाई जिन्होंने संघर्ष किया दोनों तरफ से कि ये कर दो वो कर दो, और इस भीड़ में इतने ही सिर्फ, जैसे लॉर्ड डफरिन ने कांग्रेस के बारे में कहा था अठारह सौ पचासी में मुट्ठी भर, तो सिर्फ थोड़े से लोग बेचारे टेंट में बैठे रहे, लेकिन उनकी जीत उनको मुबारक हो, क्योंकि उन्हीं का ये ताज है। तो 22 अप्रैल का क्या फंडा है, पहले तो उससे पहले ये देख लो कि ये बोल रहे थे कि, कि सर परीक्षा नहीं होगी, आप कोर्स वोर्स, इसलिए कोर्स तो चलते रहेंगे बेटा, सारी उम्र चलते रहेंगे। कोर्स तो टीचर का काम है, सैलरी देनी है बच्चों को, टीचर्स को, उसका काम है, उसको कैरियर है, उसका सब कुछ है। वो बोला ऐसे वीडियो बना दी। मैंने बोला कि शेड्यूल कल जारी कर देंगे, इन्होंने इसी सप्ताह जारी कर देंगे, हम इस सप्ताह भी नहीं मानते, हम अगले सप्ताह दे दियो, इतनी जल्दी नहीं है, बस दे दियो, बस इतना ही सरकार से रिक्वेस्ट करते हैं। तो नेगेटिविटी फैलाने वालों को फैलाने दो, आप सिर्फ पढ़ाई पे फोकस करो, बुक्स उठाओ, लाइब्रेरी जाओ और अपना पढ़ाई शुरू कर दो, ठीक है। पेपर होंगे, डैम श्योर होगा। अब 22 अप्रैल पे आ जाते हैं, क्या है ये। तो 22 अप्रैल का सिर्फ इतना सा फंडा है बेटा कि कोर्ट ने बोला है कि अर्ली हियरिंग होगी जो 22 अप्रैल, उस तक आप रिजल्ट नहीं निकाल सकते, आप पेपर ले लो, हमें कोई दिक्कत नहीं है, that's all. But ये ध्यान रखना आप कि 22 अप्रैल से पहले ही सरकार इस मैटर को निपटा लेगी। सरकारी तंत्र बहुत बड़ा सिस्टम होता है, ध्यान रखना इस बात का, अगर उसको यूटिलाइज ढंग से कर ले तो कोई भी चीज बाधा नहीं बन सकती। तो अर्ली हियरिंग निपटा के लेके 22 अप्रैल को पहले से ही निपटा देंगे और पेपर आपके हो ही जाएंगे अब फटाफट फटाफट फटाफट, ठीक है। तो जिनको लगता है कि हम तैयारी कर रहे हैं, लाइब्रेरियों में जाओ, किताबें उठाओ और अपना मेहनत करो, क्योंकि मेहनती बच्चे को कोई रोक नहीं सकता। और सरकार बहुत बड़ा सिस्टम होता है, आप ये मत सोचा करो कि ये वो शिवराज चौहान को देख लो और वसुंधरा राजे को देख लो, और जो नहीं पढ़ेंगे उनको फिर बाद में देख लेना। तो सरकारी तंत्र के पे सिस्टम पे थोड़ा सा तो लॉजिक प्रैक्टिकल बात होती है कि ये जब चाहे तब चाहे पेपर ले सकते, तब चाहे रिजल्ट निकाल सकते। इन चीजों को मत डरा करो। बस समाज में भी, भी दस कुछ व्यूज के लिए, कुछ सब्सक्राइबर्स के लिए नेगेटिविटी फैलाना, घटिया थंबनेल बनाना, फलाना बनाना, धिकड़ा बनाना, उन चीजों पे हम नहीं जाते। हमें कोई मतलब नहीं, सबका अपना काम है और सब अपने काम के परिणाम भुगत लेते हैं। ऊपर वाला सब देखता है और नीचे वाला देखने वाले की जरूरत भी नहीं होती। तो ऑल the best सभी बच्चों को और सभी को बधाई जो इस संघर्ष में बच्चों के साथ खड़े रहे। और 22 अप्रैल कोर्ट की डेट है बेटा, पेपर की डेट नहीं है। पेपर की डेट बहुत जल्दी आ जाएगी और आपके पेपर होंगे और अर्ली हियरिंग लगा के 22 अप्रैल वाले मामले को भी निपटा देगी सरकार, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। तो ऑल the best सभी को और इवेंट में जय हिंद जय भारत तो जरूर ही ठोकना, ठीक है। जो नए बच्चे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और जुड़ना हमारे साथ। लव you सभी को, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद जय भारत।